नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे शो में जिसका नाम है डॉशाला। तो हम बात करने वाले हैं multi track recording BandLab में कैसे होती है। मतलब कि अगर आप एक गिटारिस्ट हैं या आप एक कीबोर्ड प्लेयर हैं या पियानो प्लेयर हैं, तो आप दो चीज़ें अगर एक साथ रिकॉर्ड करते हैं या एक से ज़्यादा इनपुट जब भी होगा वो मल्टी हो जाएगा। तो बेसिकली एक गिटार, एक वोकल, दो वोकलिस्ट, तीन वोकलिस्ट, चार पांच इंस्ट्रूमेंट या पूरा बैंड या उससे ज़्यादा लोग अगर आप एक साथ रिकॉर्ड करते हैं तो वो सब multitrack है। तो चलिए खंगालते हैं कि bandlab में ये कैसे होता है। Here we go. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. So दोस्तों, अब मैं आपको ले आया हूँ अपने bandlab की स्क्रीन पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूआई में बहुत सारे चेंजेस करे हैं bandlab ने। ये सब जो ऊपर जो यहाँ पे फाइल वाइल ये सब ये सब कुछ लिखा होता था वो सब कुछ इन्होंने जैसे मोबाइल फ़ोन के ऐप में होता है कि तीन डॉट के अंदर या थ्री लाइंस के अंदर चला जाता है वो सब, वैसे ही कर दिया इन्होंने। यहाँ पे bandlab का लोगो आ गया, यहाँ पे ये सब स्पेस बचा लिया है पूरा, तो ये सब कुछ अलग कर दिया है। यहाँ पे जो स्लाइस होता था वो हटा दिया है यहाँ से। यहाँ पे कीज का सिग्नेचर आ गया, ये टेम्पो वेम्पो था पहले लेकिन इनके फॉन्ट डिफरेंट हो गए हैं, तो लुकिंग वाइज डिफरेंट है। ओवरऑल थीम थोड़ी और डार्क हो गई, कह सकते हो डार्क की बजाय बल्कि कहना चाहिए कि ये ब्लैक हो गई है थीम। तो थीम कुछ ऐसी हो गई, यहाँ सेव ऑप्शन, ये पब्लिश ऑप्शन, ये सब डिफरेंट हो गया यहाँ पे, ठीक है। आ, नीचे सोर्स और ये सब चीज़ तो लगभग वैसी ही है, लेकिन हाँ इसमें इनमें भी कुछ कुछ छोटे छोटे चेंजेस करेंगे। और मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि छोटे छोटे चेंजेस मतलब उनसे फ़र्क नहीं पड़ता, हमें पता नहीं पड़ता है। हम जिस चीज़ को आज फोकस करने वाले हैं वो है इनेबल multitrack recording. तो multitrack क्या कर रहे हैं, तो पहले यहाँ से इनेबल कर लेते हैं, हालांकि इसको आप पर्टिकुलर ट्रैक में जाके भी इनेबल कर सकते हैं। तो अब मैं क्या करता हूँ, पहले एक ट्रैक लेता हूँ, इंस्ट्रूमेंट ट्रैक लेते हैं। पहले एक इंस्ट्रूमेंट ट्रैक ले लिया हमने, और इंस्ट्रूमेंट ट्रैक लेने के बाद अब एक वोकल ट्रैक ले लेते हैं, क्योंकि हमें दो चीज़ें रिकॉर्ड करनी है। तो इसमें क्या करना है, इंस्ट्रूमेंट को सेलेक्ट करेंगे तो सिर्फ इंस्ट्रूमेंट की आवाज़ आएगी, वोकल को सेलेक्ट करेंगे तो वोकल की आवाज़ आएगी, ठीक है। अब जैसे मैं मॉनिटरिंग ऑफ कर, ऑन कर रखूँगा और उसके बाद मैं इंस्ट्रूमेंट पे जाऊँगा तो अपने आप ही वोकल की आवाज़ आनी बंद हो जाएगी। तो अभी आ रही है, अब मैंने इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट कर लिया तो अपने आप ही मुझे मॉनिटरिंग आनी बंद हो गई। मतलब क्या है कि एक बार में एक ही जो भी ट्रैक सेलेक्ट है सिर्फ उसी की आवाज़ आएगी, मतलब अब कीबोर्ड की आवाज़ आएगी, ठीक है। तो अब आएगी वोकल की, है ना। जो मिडी इंस्ट्रूमेंट है मैं सजेस्ट करूंगा उसको सेलेक्ट करके रखिए, क्योंकि उसकी मॉनिटरिंग आपको चाहिए होगी, क्योंकि वोकल तो हमें वैसे भी सुनाई दे रहा है, मतलब मॉनिटरिंग की हमें इतनी ज़रूरत पड़ेगी नहीं, नॉर्मली भी हम मॉनिटरिंग यूज़ करते नहीं हैं। उसको हटाते हैं, इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट किया, आप देखेंगे तो इसमें एक रेड डॉट आ रही है।
मैं अगर इसको multitrack हटा देता हूँ तो क्या होता है, ये एक बार में एक ही चीज़ को रिकॉर्ड करता है। आपके पास आपने सेलेक्ट किया और रिकॉर्ड कर दिया। लेकिन अगर मैं multitrack इनेबल कर देता हूँ तो एक रेड डॉट आता है। अब रेड डॉट आने के बाद क्या करना है, आप दूसरे ट्रैक को आप सेलेक्ट करेंगे तो उस पर आ जाता है रेड डॉट, लेकिन ऊपर वाले से हट जाता है। आपको क्या करना है, अगर दो रिकॉर्ड करने हैं तो इस रेड बिंदी को यहाँ लाने के लिए क्या करेंगे, इन थ्री डॉट से पहले वाली जो जगह है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे भी रेड डॉट दिखने लगेगा। इसका मतलब है कि अब ये दोनों ट्रैक रेडी हैं रिकॉर्डिंग के लिए। इन दोनों ट्रैक में आने वाला इनपुट रिकॉर्ड होने वाला है। So basically that is how this multi track will work. तो चलिए क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट ट्रैक को सेलेक्ट करते हैं ताकि उसकी आवाज़ आए हमें। तो चलिए रिकॉर्ड करते हैं। एक ऐसी रफ कोई सैंपल रिकॉर्ड करता हूँ मैं। मेट्रोनोम ऑन कर लेता हूँ, ठीक है, one twenty K B P S A minor का की है, डजेंट मैटर एक्चुअली। तो रिकॉर्ड करते हैं, चलिए। ऐसी कुछ भी रैंडम रिकॉर्ड किया, ठीक है, कुछ मज़ेदार चीज़ नहीं है। अब आप देख सकते हैं कि दो ट्रैक बन गए हैं, ठीक है, एक में वोकल है और एक में इंस्ट्रूमेंट है। फिलहाल इसको multitrack को हटाते हैं, डिसेबल कर दिया तो हट गई बिनती दोनों जगह से। सोलो करके सुन लेते हैं, देखिए। लेकिन आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि अब ये मेट्रोनोम के साथ मैच नहीं हो रहा, जबकि हमने लेटेंसी टेस्ट करा हुआ है इसका। तो क्या करना है, मैनुअली हम फिक्स करेंगे। तो फिलहाल मेट्रोनोम ऑफ करते हैं और मैं बताता हूँ मैनुअली कैसे फिक्स करेंगे। हम इसको डबल क्लिक करते हैं, डबल क्लिक करते हैं तो ये आ जाता है। आप देख सकते हैं यूआई थोड़ा डिफरेंट हुआ है, तो आप देख सकते हैं इस पर एक हाईलाइट लाइन, आउटलाइन दिख रही है हमें। हम क्या करेंगे, कहीं पर भी खाली जगह पर क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए, तो अब ये सब सेलेक्ट हो गए, इनके ऊपर वाइट इनके पास आउटलाइन आ गई है ना, तो मतलब ये सब के सब सेलेक्ट हैं। उठा के मैनुअली हम इसको सेट कर सकते हैं, लेकिन हम क्या करने वाले हैं, हम एक बार क्वांटाइज करके देखते हैं। वन फोर्थ के हिसाब से ठीक है। अब वन फोर्थ के हिसाब से मुझे ये ठीक लग रहा है, आपका ट्रैक आपके हिसाब से आपको ठीक लगना चाहिए, ठीक है। तो मुझे ठीक लग रहा है, मैंने इसको ओके कर दिया और इसको क्लोज़ किया। वोकल को भी हम डबल क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखेंगे एडिटर में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गैप है इसमें जो नहीं होना चाहिए था। इसको हटाते हैं बाकी का पार्ट और इसको ड्रैग करके फर्स्ट पॉइंट पे ले जाते हैं। तो अब ये दोनों के दोनों मेट्रोनोम के साथ सिंक करेंगे। मेट्रोनोम ऑन करते हैं, सुनते हैं एक बार, ठीक है। तो पूरा का पूरा सिंक हो रहा है, ठीक है। कुछ एक, एक दो एक्स्ट्रा नोट है उनको बाद में एडिट कर सकते हैं। तो वोकल हो गया रिकॉर्ड। आपके लिए एक अच्छी चीज़ बताता हूँ मैं, खासतौर से उन लोगों के लिए जिन लोगों को वीक सिग्नल की प्रॉब्लम आ रही है। मतलब वीक सिग्नल से मतलब क्या है कि जब वो रिकॉर्ड करते हैं तो आवाज़ बहुत डिम, बहुत धीमी, बहुत मतलब वॉल्यूम बहुत कम रहता है। प्रीसेट मैंने बना रखा है, आप लोगों को क्या करना है, एफ एक्स में जाएंगे, ठीक है, नन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ऊपर सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे आप सर्च करेंगे P E I Y U S H आपको ये मेरा प्रीसेट दिख जाएगा माइक बूस्ट। ठीक है, माइक बूस्ट में क्या होगा, रॉ माइक बूस्ट कर देगा, मतलब कि कोई इफेक्ट इसमें नहीं होगा कोई और, लेकिन वॉल्यूम जो है वो बूस्ट हो जाएगा। क्लिक किया हमने इस पर और हमारा ये पूरा का पूरा जो भी मैंने प्रीसेट बना रखे हैं बूस्ट करने के लिए वो सब है। जैसे कि इसमें ग्राफिक इक्वलाइजर जो नया आया है और बहुत अच्छा दिख रहा है और मैंने इसको इसलिए यूज़ किया है। इसमें लो कट और हाई कट ये दोनों लगा रखे हैं मैंने। इसमें कंप्रेसर है, थोड़ी ट्विकिंग करी हुई है इसमें, इसके हिसाब से एक और कंप्रेसर है, उसकी भी थोड़ी ट्विकिंग बहुत माइनर सी। डी एस लगा रखा है ताकि बहुत ज़्यादा हिस हिस वाली जो साउंड है वो ना रिकॉर्ड हो, अगर आप पॉडकास्ट भी रिकॉर्ड करें तो आपके काम आ जाए। नॉइज़ गेट लगा दिया ताकि फालतू की एक्स्ट्रा जो नॉइज़ है वो कम हो सकती है। सबको ऑफ कर दिया, हमारी आवाज़ ये आ रही है। ठीक है, आप सबको ऑन कर लेते हैं और सुन लेते हैं इससे कुछ फ़र्क पड़ भी रहा है कि नहीं पड़ रहा। पड़ रहा है फ़र्क, है ना। तो अगर आपको वीक सिग्नल की प्रॉब्लम है तो आप ये वाला प्रीसेट यूज़ कर लीजिए, आप लोगों के लिए ही बनाया है ये। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो हमें रिवर्ब, डिले इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत होती है ताकि हम अपनी आवाज़ में कुछ ब्यूटी उसमें ला पाएँ। पहला काम करते हैं, इसको सोलो करते हैं और अपना जो इंस्ट्रूमेंट ट्रैक है इसको सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, इंस्ट्रूमेंट ट्रैक सेलेक्ट करने के बाद एफेक्ट्स में जाते हैं, इसमें मैं रिवर्ब ऐड करूँगा। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, रिवर्ब वाली टैब पे गया, रिवर्ब मैंने स्टूडियो रिवर्ब लिया, इसका साइज़ थोड़ा कम किया और मिक्स को भी थोड़ा कम किया। सुन लेते हैं एक बार कैसा आ रहा है। ठीक है, गूंजने लगी आवाज़। वोकल ट्रैक पे आते हैं, वोकल ट्रैक में भी एक रिवर्ब ऐड कर देते हैं छोटा सा। रिवर्ब स्टूडियो, साइज़ कम किया और मिक्स का साइज़ भी हमने कम कर दिया। ठीक है, आप सुन लेते हैं एक बार। अच्छा, एक चीज़ रह गई, हमने इसको डीनॉइज नहीं किया इसलिए एक्स्ट्रा नॉइज़ भी सुनाई दे रही है। तो गए, राइट क्लिक किया, डीनॉइज किया और आप सुनते हैं इसको ओवरऑल कैसा फाइनल रिजल्ट है। ठीक है, तो काम चल जाएगा हमारा। सो दोस्तों, ये था bandlab के अंदर multi track recording. I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है, कोई क्वेश्चन रह जाता है आपका, तो please feel free to ask me anything related to BandLab और related to this topic. Please like ज़रूर कर दीजिए, सब्सक्राइब करना ना करना वो आपकी मर्जी, उसके लिए कभी नहीं बोलता। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।